नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से Todez News पर। झारखंड चुनाव में भाजपा की हार से आम आदमी पार्टी काफी खुश है, क्योंकि दिल्ली के विधानसभा चुनाव होने से पहले यह देश में आखिरी चुनाव था जिसमें भाजपा को जबरदस्त हार मिली। खास बात यह है कि यहां मोदी और Amit Shah का जादू भी नहीं चला, जिसे देखकर आम आदमी पार्टी ने भाजपा पर बड़ा तंज कसा है। आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी ने कहा कि एक साल में पांच राज्यों के चुनाव में हराकर देश ने भाजपा का घमंड तोड़ने का काम किया। पार्टी ने कहा किसी घमंड के कारण इनके सहयोगी दल भी इनका साथ छोड़ रहे हैं और चंद्रबाबू नायडू से लेकर उद्धव ठाकरे तक सब इनका साथ छोड़कर जा चुके हैं। पार्टी ने कहा कि बीजेपी ने हर किसी को ठगा है। वहीं पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता राघव चड्ढा ने कहा कि राज्य के चुनाव राज्य के मुद्दों जैसे बेरोजगारी, रोटी, कपड़ा, मकान, जल, जंगल और जमीन पर लड़े जाते हैं, लेकिन बीजेपी ने CAA, राम मंदिर, धारा 370 जैसे राष्ट्रीय मुद्दों पर वोट मांगा, जिसका खामियाजा उन्हें चुनावों में भुगतना पड़ा और झारखंड में जनता ने उन्हें नकार दिया। उन्होंने कहा कि इसके उलट आम आदमी पार्टी दिल्ली में अपने कामों पर वोट मांग रही। आजाद भारत के इतिहास में साल 2015 में दिल्ली की जनता ने Arvind Kejriwal को सबसे बड़े जनादेश देकर दिल्ली की सत्ता सौंपी थी। राघव चड्ढा ने कहा कि 2015 के दिल्ली विधानसभा चुनावों से पहले बीजेपी हरियाणा, महाराष्ट्र, झारखंड और जम्मू कश्मीर में सरकार बना चुकी थी। उनका उत्साह चरम पर था। फिर भी बीजेपी के अश्वमेध रथ को Arvind Kejriwal ने रोक दिया था। आज तो बीजेपी थकी हारी है, इसलिए दिल्ली में आम आदमी पार्टी भाजपा का पूर्ण सफाया कर देगी। यानी कि झारखंड में भाजपा की हार से आम आदमी पार्टी के हौसले बुलंद हो गए हैं और पार्टी भाजपा को चुनावों में नाक में दम करने के लिए बिल्कुल तैयार है। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आप हमारे प्रोग्राम्स को टुडेज डॉट कॉम पर भी देख सकते हैं और आप हमें Todez TV पर ट्वीट भी कर सकते हैं। Thank you.